तो हाल ही में डिंपल मलान ने अपना experience शेयर किया कि बिग बॉस की घर में उनका experience कैसा रहा अब जिसलिए मैंने व्लॉग देखा मैंने सुचा हो सकता है कि यहां पर कंटेस्टिन का कैसा वहबार रहा या फिर मनीशा के बारे में दो शब्दी उन्होंने बोले होगी जिसके मैंने पूरा व्लॉग देख डाला लेकिन अफसोस की बात है कि उसमें एक बार भी मनीशा का नाम नहीं देया गया फिलाल यहां पर वह बिग बॉस के घर में जाती है व्लॉगिंग करती है तो उन्होंने सारी चीज़े शेयर की कि कितने बज़े गई कितने बज़े आई कि मुझे पिक किया ड्रॉप किया कॉफी दिया मेकप हुआ यह हुआ वह वह इंटावी हुआ उसके बाद में घर में एंट्री करी मुझे बोला गया कि आप और नाइट रुकेंगी मुझे एक अलग सा वाच्टूम मिला जो कि गेस्ट के लिए था खाना मिला मफेन मेंने सब को बाटे सारी चीज़े उन्होंने बोली लेकिन उसमें एक बार भी नहीं बोला कि मनीशा का जो वहवार था मेरे लिए बहुत अच्छा था मैं मनीशा को अप्रेशेट करती हूं या फिर वह एलविश को ही बोल देती कि यह बहुत अच्छा है लेकिन उन्होंने यहां पर कि मोहम से ही मैं expect कर रही थी कि मनीशा को भी देंगी वो क्योंकि मनीशा के साथ इतनी अच्छी दोस्ती लेकिन वह बिग बोस्त के गढ़ में जाती है तो मतलब वो देती ही नहीं है स्टार मनिशा को मनिशा को वो चीज बुरी भी लगती है कि मतलब एक जो कि दोस्त पहले दिन से बनाया सच्चा बनाया उसका साथ दिया लेकिन उसकी मौम ने भी मुझे स्टार नहीं दिया फिलाल एक यह चीज हो गई और दूसरी चीज बाहर आने के बाद आपनी चुलिए स्टार नहीं दिया था बाहर आकर के अपने एक्सपीरियंस पे चीज़े बता देते कि मनिशा के साथ एक्सपीरियंस अच्छा था यह था लेकिन कुछ भी उन्होंने नाम नहीं लिया फिलाल इसको क्या बोला जाए यह बोला जाए कि अब शो के खतम होने में बहुत कम वक अच्छे बेशक बहुत अच्छे दोस्ते और फुकरा इंसान का जैसा मैंने नेचर देखा है वह बहार आकर के भी मनिशा से वह दोस्ती निभाएंगे लेकिन पैरेंट्स का क्या पैरेंट्स भी तो सपोर्ट करते ना उनके दोस्तों को जैसे कि यहां पर मनिशा के पापा